हाय फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और Mr and Mrs bhide family vlogs में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और फ्रेंड्स देख लीजिए, मैंने बनाए हुए हैं sevaiyan, तो बहुत जल्दी और बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। तो ये मैंने sevai ले ली है, देख लीजिए। तो मैंने इसको दो तीन भागों में तोड़ लिया है। आप चाहो तो पूरे जैसे आते हैं वैसे ही बना सकते हैं। तो ये मैंने हाफ टेबल स्पून घी लिया है और अब इसमें छः सात मैंने बादाम लिए थे, तो इनको फ्राई कर लेंगे इसमें डाल के। तो देख लीजिए, मैं बादाम को फ्राई करने के लिए डाल दी हूँ इसमें। तो ये इनको फ्राई करके डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ये बहुत एक मिनट में ही फ्राई हो जाएंगे फ्रेंड्स। तो देख लीजिए, ये इस तरीके से ही। तो ये मेरे बादाम फ्राई हो चुके हैं। तो चलिए अब मैं इनको निकाल लेती हूँ। और सेम एक बर्तन लिया हुआ था, तो इसमें मैं दो चम्मच घी डाल लेती हूँ और इसको पिघल के और जो sevai मैंने ली थी वो इसमें डाल के इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। तो इस sevai को जब तक फ्राई करना है तब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो देख लीजिए इस तरीके से पलट पलट के और लो फ्लेम पे ही इसको फ्राई करना है। तो मैं इसको अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और खुशबू भी आ जाती है। तो जैसे जैसे ये फ्राई होते हैं वैसे ही इसकी सुनहरी खुशबू आने लग जाती है। तो देख लीजिए इस तरीके से फ्राई कर रही हूँ मैं, ये देख लीजिए। तो फ्रेंड्स हो गई है मेरी sevai फ्राई हो गई है। तो बस इसी कप से मैं चार कप भर के दूध डाल देती हूँ इसमें। तो देख लीजिए, ये दूध को मैंने हल्का गुनगुना कर लिया था, तो गुनगुना दूध डालोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और दूध डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देख लीजिए इस तरीके से मैंने मिक्स कर लिया है। और इतनी sevai थी उसमें मैंने चार कप ही दूध का यूज़ किया है। और अब इसमें इसको गाढ़ा होने तक इसको पकने देंगे। तो इसको चलिए पकने देती हूँ मैं। तो किनौर किनौर से भी इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये बहुत जल्दी बन जाती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर बना के देख लीजिएगा। तो हल्का सा बॉईल आने लग गया है इसमें, ये देख लीजिए पास से।
तो फ्रेंड्स, इसको छोड़ना नहीं है, थोड़ी थोड़ी देर में इसको चलाते रहना है तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये देख लीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को subscribe करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि अगली वीडियो आपके पास आ सके। तो फ्रेंड्स, एक बार मेरे तरीके से ज़रूर sevai बना के खाकर देख लीजिएगा। तो ये देख लीजिए, sevai बन, बनने के लिए रेडी हो गई है। तो ये इसमें मैं जो बादाम फ्राई करके रखे हुए थे इसको भी मिला देंगे ताकि जितना भी कच्चापन होगा वो भी अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगा और पक भी जाएगा। तो ये देख लीजिए, गाढ़ी होने लग गई है अब मेरी sevai. ये देख लीजिए, बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर बना के देख लीजिए। तो ये देख लीजिए, और इसी स्टेज पे अब हम डालेंगे इलायची पाउडर, या फिर आप इस इलायची पाउडर घर पे बना के डाल सकते हैं या फिर मार्केट वाला भी डाल सकते हैं। तो उस, उसे भी अच्छे से मिक्स करने के बाद टेस्ट के अनुसार तो मैंने यहाँ पे आधी कटोरी ही चीनी का इस्तेमाल किया है, तो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। तो इस, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर और पकाएंगे तो ताकि जो हमने चीनी डाली है वो अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए और इसका टेस्ट भी बढ़ जाए। तो देख लीजिए, हमारी sevai बनके रेडी हो गई है। और चलिए प्लेट लगा लेते हैं। ये देख लीजिए, कुछ इस तरीके से बनी हुई है। तो इसको मैं गार्निश करके बता देती हूँ। ये देख लीजिए, दिखने में भी बहुत ही सुंदर सा कलर आया है और बहुत अच्छी लग रही है और खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर बना के देख लीजिए। तो इसको ठंडी, ठंडे होने के लिए या तो फ्रिज में रख सकते हैं या फिर रूम टेम्परेचर पे भी रख सकते हैं, लेकिन बहुत ही अच्छी बनती है। तो फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ अगली recipe के साथ, तब तक के लिए देखिएगा ज़रूर। बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।